मिर्जापुर जिले में भारती जन्ता पाटी वा अपना दल गड़ बंदन की नेता अनुपरिया पटेल को 2,32,000 के पिर चंड वोटों से विजे घोशित होने पर पाटी के कारी करता हूं समीत पाटी के विजे पूरे मिर्जापुर जन्पत के लोगों ने दीबधाई वही अनुपरिया पटेल ने सभी जन्पत वास्यों को जीत के लिए धन्यवाद ग्यापत किया वही प्रधान मंतरी मोदी जी को अपनी जीत के अफसर पर पुन प्रधान मंतरी बनने की अपील की वही भारती जन्पाटी के नगर विदहायक रतना मिश्रा मरिहान विदहायक रमा शंकर सिंग पटेल अनुराग सिंग अपना दल अध्यक्स अशिष पटेल के आवास पर स सबी कारेकरताओं का अनुप्रिया पटे ने अभार वेक किया वही मिर्जापुर जिले के जिला अधिकारी अनुराग पटे ने जीत का दिया पिर्मान पत्र मिर्जापुर से आशिश पांडे लाइब अभी तक मिर्जापुर की जनता का मेरे लिए सने है उनका मुझ पर भरोसा है और उनका धेर सारा आशिरवाद मुझे दूसरी बार लगातार प्राप्त हुआ है मैं मिर्जापुर के सभी मतदाताओं की बहुत बहुत आभारी हूँ और साथ ही में अपना दल भाजपा और निशाद पार्टी के सभी कारेकरताओं को भी धन्यवाद देना चाहती हूँ जिनके अथक परिश्रम से आज ये रिकॉर्ड जीत हम लोगों ने यहाँ पर दर्स की है और साथ में हमारे NDA गटबंदन ने उत्तर प्रदेश के अंदर एक एतिहासिक रिकॉर्ड कायम किया है और देश के अंदर आज NDA गटबंदन 350 सीटे लेकर आया है ये दिखाता है कि किस तरीके से मोधी सरकार की नीतियों के प्रती जनता का विश्वास है मोधी सरकार की नीतियां जनता के जीवन में परिवर्तन लाई है और मोधी जी के नेतरित में आज देश के 90 करोड मत दाता और देश की 700 करोड जनता विश्वास कर रही है भरोसा कर है इस बात का कि एक नए भारत का निर्मान मोदी जी और उनकी सरकार कर सकती मैं 14 से ज़्यादा आपको मत मिले हैं विश्वास ज़्यादा हुआ है तो जिम्मेदारी भी ज़्यादा एसास हो रहा होगा आपको देखिए 2014 में भी अपनी जिम्मेदारीयों का हैसास था जब लड़ने के लिए आई थी पांच साल तक उसका निर्वहन बखुबी किया और यही कारण है कि जनिता ने दुबारा मौका दिया है और पांच साल में फिर मिर्जापुर को विकास की दृष्टी से नई उचाईयो उपर ले जाने का संकल्प लेती हुए